Hello, welcome to Tez education. साथियों, आज हम वायु प्रदूषण आपको पढ़ाने वाले हैं और पर्यावरण विषय पूरा हम नोट्स के माध्यम से आपको याद करवा रहे हैं। आप हमारे ऐप पर जाएं, ये पूरा पीडीएफ आपको मिलेगा। शुरुआत के जो दो पेज हैं जो कि प्रदूषण टॉपिक का बेसिक है, ये आप नोट्स में पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं आपको कवर करवा देता हूँ। देखिएगा, सबसे पहले बात आती है साथियों वायु प्रदूषण के बारे में कि वायु प्रदूषण देखिए कौन-कौन से जो है गैसों के कारण जो है होता है। जैसे कि सबसे पहली बात आती है सल्फर डाइऑक्साइड SO2 की, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये किस किस से निकलता है साथियों SO2, तो परिवहन, ईंधन के जलने से, औद्योगिक धुएं में और चारकोल के जलने से साथियों SO2 जो है वायुमंडल में फैलता है। इसका प्रभाव क्या रहता है अगर SO2 ज़्यादा हो जाए तो SO2 जब हो जाता है वायुमंडल में इसकी मात्रा ज़्यादा, तो आंखों में जलन हमें महसूस होती है। अम्ल वर्षा में साथियों SO2 जो है उत्तरदायी रहता है और भवनों का संरक्षण, संक्षारण भी जो है इसके कारण होता है। आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि SO2 के कारण जो है साथियों चांदी का रंग काला हो जाता है, ठीक है। और अ, अभी हमने बताया कि अम्ल वर्षा में भी जो है उत्तरदायी रहता है SO2, ठीक है। SO2 जो है अम्ल वर्षा जब होती है ना तो जल के साथ क्रिया करके यह क्या है H2SO4 बना लेता है, ठीक है। और अम्लीय वर्षा में साथियों HNO3 भी रहता है, नाइट्रिक अम्ल भी रहता है, ठीक है। NO2 क्रिया करके जल से क्या बना लेता है HNO3, ठीक है। अब आपको याद रखना है जब SO2 की मात्रा बढ़ जाती है तो इसके कारण साथियों स्किन का कैंसर हो जाता है, त्वचा कैंसर हो जाता है। और इस एसिड रेन के कारण, ठीक है, जो अम्लीय वर्षा हो रही है वो SO2 जो है ना इसके कारण जो है ताजमहल का रंग साथियों पीला होता जा रहा है, ठीक है, SO2 के कारण। अब चलिएगा आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रश्न के। इसीलिए आगरे के नज़दीक जितने भी औद्योगिक इकाइयाँ हैं, औद्योगिक इकाइयों से देखिए क्या निकलता है, औद्योगिक धुएं में SO2 निकलता है, इसीलिए औद्योगिक इकाइयों को आगरा से दूर किया जा रहा है, ठीक है, उनको स्थानांतरित किया जा रहा है। अब हम पढ़े लेते हैं भाई लाइकेन के बारे में। देखिए लाइकेन होता क्या है, तो सबसे पहली बात तो इसके बारे में महत्वपूर्ण जो है वो ये है कि लाइकेन जो रहता है ये शैवाल और कवक से बना होता है, ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। और आपको ये भी याद रखना है कि लाइकेन जो रहता है यह प्रदूषण सूचक के तौर पर जो है जाना जाता है। लाइकेन जहाँ भी उगता है वहाँ पर SO2 का प्रतिशत शून्य होता है, ठीक है। जब SO2 की मात्रा वायुमंडल में बिल्कुल नहीं होगी तभी लाइकेन उग पाएगा, ठीक है। अगर SO2 की मात्रा है मतलब वायु प्रदूषण है और जहाँ वायु प्रदूषण होगा वहाँ लाइकेन नहीं उग सकता, ठीक है। और आपको याद रखना है कि लाइकेन का उपयोग जो है लिटमस पेपर बनाने में किया जाता है, ठीक। आपको ये याद रखना है कि लाइकेन शब्द जो है थियोफ्रेस्टस ने दिया था और थियोफ्रेस्टस को जो है फादर ऑफ बॉटनी कहा जाता है। आपको ये भी याद रखना है कि भाई जैसे कि आपने पढ़ा होगा भाई, ये दो ट्रिक याद रखना, एक तो अनिल और छालिनी, दो नाम याद रखना, अनिल और छालिनी। इसका अर्थ क्या है कि जो अम्ल रहते हैं ना भाई, सॉरी ये, ये जो रहता है आपका, देखिएगा अम्ल जो रहते हैं वो क्या है, नीले लिटमस को क्या है साथियों लाल कर देते हैं, और जो क्षार रहते हैं वो लाल लिटमस को कैसा कर देते हैं साथियों, नीला कर देते हैं। अनिल अर्थात अम्ल नीले को कैसा लाल कर देते हैं और छालनी अर्थात क्षार लाल को नीला कर देते हैं। ये ट्रिक अच्छे से याद रखना। अब देखिएगा, अब बात आती है कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ के बारे में। तो आपको याद रखना है कि यह हमें किससे साथियों, कोयले से मिलता है, सिगरेट से जो है कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ता है, ठीक है, औद्योगिक क्षेत्रों से और वाहनों से, ठीक है। और ईंधन का अगर पूरी तरह से दहन नहीं हो रहा है, ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है, अर्थात ईंधन के अपूर्ण दहन से भी कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ती है। कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण श्वसन तंत्र हमारा प्रभावित होता है, हमारे फेफड़े प्रभावित होते हैं और ब्लड का हीमोग्लोबिन भी जो है इससे प्रभावित होता है। आपको ये याद रखना है कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड रहता है ये 300 गुना तेज़ी से जो है हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ता है और इस कार्बन मोनोऑक्साइड को दम घोंटू गैस भी कहा जाता है, ठीक है। अब बात आती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन की सीएफसी की। तो आपको याद रखना है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का जो उत्सर्जन है ये एसी और फ्रिज से होता है और सीएफसी के कारण जो है ओजोन परत का क्षरण होता है, चर्म रोग होता है, त्वचा का भी कैंसर जो है इसके कारण होता है। बात आती है कार्बन डाइऑक्साइड की। तो आपको अच्छे से याद रखना है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है यह मानव के द्वारा उत्सर्जित होता है और ईंधन का जो पूर्ण दहन होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होता है। देखिए, जब ईंधन का अपूर्ण दहन हो रहा था, अपूर्ण दहन, तो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलेगी और पूर्ण दहन होने पर कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी, ठीक है। और इसके कारण जो है ग्लोबल वार्मिंग गैस है साथियों ये, ठीक है, सी ओ टू और ग्रीन हाउस गैस जिसे कहा जाता है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी रहती है, जलवायु परिवर्तन के लिए उत्तरदायी रहती है। और कार्बन उत्सर्जक देशों की अगर हम बात करें तो चाइना नंबर एक पर है पूरे विश्व में, फिर यूएसए, फिर इंडिया तीसरे नंबर पर आता है कार्बन उत्सर्जक देशों में। बात आती है भाई मीथेन की, अर्थात सी एच फोर। तो सी एच फोर ये धान के खेत से जो है निकलती है मीथेन, ठीक है, मानव और पशुओं के अपशिष्ट से भी निकलती है, कोयले की खान से भी निकलती है, ठीक है। ये एक ग्रीन हाउस गैस है, मानव का इस पर कोई प्रत्यक्ष प्रभाव नहीं पड़ता है मीथेन का। अब बात आती है ओजोन की। तो आपको याद रखना है ओजोन का जो स्रोत है वो उद्योग और वाहन दोनों हैं। ओजोन के कारण भी स्किन रोग होते हैं, सांस लेने में तकलीफ होती है, आंखों में जलन होती है। ओजोन गैस जो है ये समताप मंडल में पाई जाती है, ठीक है, ओजोन परत आपकी, और पराबैंगनी किरणों से ये रक्षा करती है, ठीक है। अगर ओजोन क्षोभ मंडल में मिलेगी तो ये मानव के लिए साथियों क्या है, हानिकारक होगी। आपको याद रखना है कि देखिएगा, अब हम पढ़ेंगे प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा, जो कि श्वसन तंत्र और यातायात श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है, यातायात को भी प्रभावित करता है। और विटामिन डी की मात्रा जो है कम मिलेगी अगर ये धूम कोहरा रहेगा तो, वो तो जाहिर सी बात है विटामिन डी जो है सूर्य की किरणों से प्राप्त होता है, सूर्य की किरणें कम आएंगी। अब देखिएगा बात आती है एरोसोल की। तो देख एरोसोल होता क्या है, ये ठोस द्रव और गैस के कणों का एक मिश्रण होता है एरोसोल, ठीक है। ये उद्योगों से निकलता है, वाहनों से या कृषि कार्य से। श्वसन तंत्र एरोसोल से प्रभावित होता है। बात आती है भाई फ्लाइंग एस की, उड़न राख क्या होती है, कोयले की दहन से भाई प्राप्त होती है, ठीक है। उड़न राख श्वसन तंत्र को ये प्रभावित करती है। अब देखिएगा बात आती है भाई एस पी एम अर्थात निलंबित कणकीय पदार्थ, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, ठीक है। ये जो है इनका आकार जीरो दशमलव जीरो एक से सौ माइक्रोन तक होता है। अगर इनका आकार एक माइक्रोन है तो ये सेल में भी प्रवेश कर जाते हैं, कोशिका में भी प्रवेश कर जाते हैं। और दो दशमलव पाँच माइक्रोन के जो एस पी एम होते हैं वो ब्लड में भी प्रवेश कर जाते हैं। और दस माइक्रोन के जो एस पी एम होते हैं वो लंग्स, हमारे फेफड़ों में भी प्रवेश कर जाते हैं। इस तरह ये इनको प्रभावित करते हैं, ठीक है। अब देखिएगा वायु प्रदूषण नियंत्रण के लिए कुछ उपाय किए गए हैं, जैसे कि भारत में बी एस सिक्स को कब से लागू किया गया, एक अप्रैल 2020 से लागू किया गया है। और वर्ष 2014 से शुरुआत की गई है राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक की, ठीक है। नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स की शुरुआत 2014 से की गई है। और वायु प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम जो है 1981 लागू किया गया। वायु प्रदूषण के कारण कारण जो प्रमुख रोग होते हैं वो है साथियों, अगर पारे की मात्रा बढ़ जाती है वायु में तो मिनीमाता रोग होता है। अगर आर्सेनिक की मात्रा बढ़ जाए तो ब्लैकफुट रोग होता है। अगर फ्लोरीन की मात्रा बढ़ जाए तो फ्लोरोसिस रोग होता है। नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाए तो ब्लू बेबी सिंड्रोम रोग होता है। और कैडमियम की मात्रा बढ़ने पर इटाई इटाई अर्थात आउच आउच रोग हो जाता है। तो ये तो वायु प्रदूषण के कारण होने वाले प्रमुख रोग हैं। ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है कि वायु प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी और बी एस सिक्स भाई कब से एक अप्रैल 2020 से लागू कर दिया गया है। तो ये तो हमारे वायु प्रदूषण के सारा महत्वपूर्ण कंटेंट आपका कवर होता है, ठीक है साथियों। तो कंप्लीट आपको पर्यावरण इसी तरह नोट्स के माध्यम से हम कवर करवाएंगे, याद करवाएंगे। ऐप पर जाइए, पूरे पीडीएफ आपको फ्री मिलेंगे पर्यावरण नोट्स के।